जय श्री कृष्ण। मैं पंडित पुरुषोत्तम शास्त्री, श्री राधा कृष्ण मंदिर कोहेफिजा भोपाल। देखिए, जब कुंडली में दोनों के ग्रह आपस में मेल नहीं खाते हो, तब ये स्थिति निर्मित होती है। विशेषकर लड़का या लड़की दोनों की किसी एक की कुंडली में, किसी एक की कुंडली में मंगल के द्वारा शनि देखा जाए, अगर शनि देखता है मंगल को अथवा मंगल शनि को देखे, लग्न से, द्वादश से, अष्टम भाव पर दृष्टि हो अथवा अष्टम भाव से सप, सप्तम भाव से लग्न के ऊपर दृष्टि हो या बारहवें भाव के ऊपर दृष्टि हो, इन स्थानों पे मंगल या शनि का होना अति आवश्यक है। तब प्रेम विवाह और लिविंग रिलेशनशिप ऐसे में लोग रहते हैं। ऐसे लोगों का संबंध ज़्यादा दिन तक चलता नहीं है। ऐसे लोगों का यदि विवाह भी होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच वर्ष, छः वर्ष, तीन वर्ष, अधिकतम दस वर्ष। अब गुण मेलापक की बात आती है, अष्टकूटों का मिलान होता है। अष्टकूटों में नाड़ी का, गण का, ग्रह मैत्री का मिलना अत्यंत आवश्यक है। यदि ये आपस में मिलते हैं तो गुण की संख्या अधिक हो जाती है। अधिकतम 18 गुण में विवाह मान्य है। यदि ग्रहों की स्थिति अच्छी है तो हम विवाह कर सकते हैं। अधिकतम 30, 32। देखिए, जिन लोगों के तलाक होते हैं उनका उपाय तो उस विवाह से पहले ही होता है। जब जब आप किसी योग्य व्यक्ति से, किसी योग्य ज्योत ज्योतिषाचार्य से अगर कुंडली मिलवाते हो तो वह सारी स्थिति आपको समझा देगा कि इनकी कुंडली में ये ये योग हैं। उन, उस योग को हटाने के लिए, उस योग के लिए आपको कुछ देवताओं की पूजन, ग्रहों की पूजन करनी होगी। यदि किसी की कुंडली में तलाक का यदि योग बनता है तो गौदान करें। हाथ में एक चांदी का सिक्का, गाय की रस्सी इत्यादि लेके दोनों पति पत्नी विवाह के दूसरे दिन गौदान कर सकते हैं। इससे तलाक के जो योग रहेंगे वो टल जाएंगे।